नमस्ते भैया, मैं आपकी वीडियोस बहुत समय से देख रही हूँ। सबके जीवन में एक ऐसा समय आता है जब उनका भरोसा खो जाता है, खुद पर से भरोसा चले जाता है, ईश्वर पर से भरोसा खो देते हैं, आसपास जो लोग हैं, जो परिस्थितियां उन पर से भरोसा खो देते हैं, कुछ सही होगा, कुछ अच्छा होगा, मैं कुछ कर सकता हूं, कुछ बेहतर हो सकता है या नहीं। क्या आप हमारे लिए एक ऐसी वीडियो बना सकते हैं जहां हमें समझाएं कि अगर हमने खुद पर से, जीवन पर से, ईश्वर पर से भरोसा खो भी दिया तो भी हम जीवन को जी पाए, जीवन में आगे बढ़ पाए, अपने कर्म कर पाए, हाथ पैर ना छोड़े, निढाल ना पड़ जाए। हम इस समय खुश नहीं है, चिंता में हैं, तो भी हम आगे बढ़ पाए। It's okay we are not happy. मन शांत कैसे रहे, इस अनिश्चितता में, इस डर में खुशी कैसे ढूंढे और खुद पे, ईश्वर पे, जीवन पर दोबारा भरोसा कैसे जमाए। सबके जीवन में ऐसा समय आता है जब हम इतने निराश, इतने नाउम्मीद, इतने hopeless हो जाते हैं कि लगता है सब कुछ गलत होगा, सब बर्बाद ही होगा, कोई अच्छा नहीं हो सकता, कोई साथ नहीं खड़ा, ईश्वर हमारे साथ नहीं है, ईश्वर कुछ नहीं कर सकता, मैं खुद कुछ नहीं कर सकता, एक कदम भी नहीं रख सकता, एक रुपया नहीं कमा सकता, अब इस जीवन में कुछ नहीं बचा। उससे उभरने के लिए, बेहतरीन तरीके से उभरने के लिए, आगे बढ़ने के लिए, जोश की वापसी करने के लिए कुछ बातें बताऊंगा, बहुत ध्यान से सुनना। जब जीवन में ऐसा समय आता है, बार बार हारने की वजह से, बार बार बुराइयों का, गलत चीजों का, गलत विषयों का सामना करने की वजह से, बार बार आपके साथ गलत हो रहा है, उस वजह से आप अपने ऊपर भरोसा खो देते हो। ईश्वर पर, भाग्य पर, जीवन पर, सफलता पर से आपका भरोसा उठ जाता है। जीवन में खुशियां मिलेंगी उस पर से आपका भरोसा उठ जाता है। सबसे पहले जो भी आपके साथ हुआ उसके कारण ढूंढना बंद कर दो, उसमें इक्वालिटी ढूंढना बंद कर दो, उसमें फेयरनेस ढूंढना बंद कर दो। वो क्यों हुआ, वो नहीं होना चाहिए था, गलत हुआ ना मेरे साथ, मेरे साथ ऐसा कैसे किया जा सकता है, क्या-क्या कारण थे कि ये हो गया, उस फेर में फंसना बंद कर दो। एक बात बताओ, तुम्हारा गलती से एक्सीडेंट हो जाता, होश में हो, बहुत चोट पहुंची है, खून बह रहा है, जान बचानी है, बहुत ध्यान देना पड़ेगा, समझदारी से खुद का इलाज कराना पड़ेगा, खून को रोकना पड़ेगा, तुम क्या करोगे? ये दूसरे इंसान की गलती से एक्सीडेंट हुआ है, हुआ क्यों ये? मैं पांच मिनट बाद क्यों नहीं निकला घर से बाहर? मैं इस बंदे को छोड़ूंगा नहीं, फोड़ कर रख दूंगा, इसको जान से मार दूंगा, ये सोचोगे? या तुरंत खून रोकोगे, हॉस्पिटल जाने की तैयारी करोगे, लोगों से मदद मांगोगे? और जीवन में तुम यही कर रहे हो, बजाय खुद को सही करने के, बजाय आगे बढ़ने के, आगे की राह चुनने के, मजबूत फैसले लेने के, कर्म करने के, सही हुआ, गलत हुआ, क्यों गलत हुआ, नहीं होना चाहिए था, क्यों हुआ, काश ना होता, इस फेर में फंसे हुए। जो है सो है, जो हुआ सो हुआ। आज इस क्षण में जीवित खड़े होना इतना बहुत है तुम्हारे जानने के लिए, बस और कुछ नहीं जानना। यह अपने आप में सबसे बड़ी सहूलियत है जीवन की। आज इस क्षण में जीवित ऊर्जावान खड़े होना, कुछ करने के काबिल खड़े होना, शून्य से शुरुआत करने के काबिल खड़े होना, इससे ऊपर यह जीवन तुम्हें कुछ नहीं दे सकता। फेयरनेस, अनफेयरनेस, सही गलत कुछ नहीं। खुद को सही करो, हील करो, वापसी करो।
जीवन का एक रूल है, हमेशा ध्यान रखना। जब एक इंसान तीन बार या उससे ज्यादा फेल होता है, नाकामयाब होता है, तीन निरंतर बुराइयाँ उसके साथ हो जाती हैं, आपका मन ये विश्वास करना शुरू कर देता है कि आपको कभी सफलता नहीं मिलेगी, आपके साथ गलत ही होगा, भाग्य आपके साथ नहीं है, ईश्वर आपके साथ नहीं है, आपके साथ नहीं हो रहा, सबके साथ होता है। मैं आपकी जगह खड़ा होता, मेरे साथ भी ऐसा ही होता, हुआ भी है। I am not capable enough, मेरे बस की कुछ है नहीं, हमें यह लगता है। कितनी मेहनत करी हो, कितना ही बुद्धिमान हो, पहले कितना ही कुछ अच्छा कर लिया हो, पर तीन बार निरंतर नाकामयाब हो गए, गलत हो गया, मेरे बस की कुछ ना है। जीरो आदमी हूँ मैं, जीरो। अपने अवचेतन मन पर तुरंत ही उल्टी सीधी बातें छापना शुरू कर देते हो, मेरे बस की नहीं है, मेरे साथ कुछ अच्छा नहीं होगा, मैं खुशी का हकदार नहीं हूँ, मुझमें बुद्धि नहीं है, बुद्धिहीन इंसान हूँ। और फिर क्या होता है, बार बार ऐसे शब्द सुनकर जब भी कोई नई परिस्थिति आती है, अवचेतन मन यही सब शब्द बाहर निकालता है, तू किसी काम का नहीं है, तेरे बस की नहीं है। और बाहर क्या निकलती है, कमजोरी। ध्यान रखना, जब जीवन में तीन बार निरंतर नाकामयाब हो, बुराइयाँ आ जाए एक के बाद एक, तीन से ज्यादा, तो तुम्हारी परीक्षा चल रही है, टेस्ट चल रहा है। खड़े रहने का, कमिटमेंट का, रेजिलियंस का, मजबूती का, निष्ठा का। क्या तुम इस सोच के साथ, इन नाकामयाबियों के साथ भी आगे बढ़कर कर्म कर सकते हो, खड़े रह सकते हो खुद के साथ? क्या जब तुम्हारा खुद पर से भरोसा खो जाए, मोटिवेशन खो जाए, तो भी तुम निरंतर कर्म कर रहे हो या लेट गए हो बिस्तर पर? और यह परीक्षा किसी बहुत बड़े कारण से ली जा रही है। तुम्हें कोई ऊँचा स्थान दिया जाना है, उसके लिए तुम्हारी योग्यता की परीक्षा हो रही है और तुम हाथ पैर छोड़कर बैठ गए, तो क्या मिलेगा जीवन में? दोस्तों, इंसान को थोड़ा सा बदतमीज, थोड़ा सा एरोगेंट होना चाहिए अपने आप को लेकर। इतना हमारा बेसिक हक है। ये नहीं कि किसी का बुरा करो, लोगों को नीचा दिखाओ, पर खुद को लेके थोड़ी सी एरोगेंस जरूरी है। मैं जो हूँ सो हूँ, मैं इंप्रूव करूँगा, बेहतर बनूँगा, खुद को सही करूँगा, पर फिर भी मैं जो हूँ सो हूँ। हो सकता है मेरे अंदर बहुत बुद्धि ना हो, मैं इनकैपेबल हूँ, बहुत ज्यादा कुछ करने के लायक ना हूँ, मुझे सोशल एंजाइटी हो, लोगों से बहुत ज्यादा कंफर्टेबल ना हूँ, फटे हाल हूँ, ज्यादा अच्छे से बोल ना पाता हूँ, इंग्लिश लैंग्वेज पर कमांड ना हो, बार बार फेल होके यहाँ पर आया हूँ, जो भी है, I am what I am, मैं जो हूँ सो हूँ। मैं उसके साथ भी खड़ा हूँ और उसके साथ खड़ा रहूँगा तभी आगे बढ़ पाऊँगा, अपने साथ नहीं खड़ा कभी आगे नहीं बढ़ पाऊँगा, सिर्फ कमजोरी के दलदल में धंसता जाऊँगा। अगर मूर्ख लोगों की भीड़ में मैं भी एक हूँ तो हूँ, वो भी जी रहे हैं, मैं भी जी रहा हूँ। एक जंगल सिर्फ शेर से या चीते से या लोमड़ी से नहीं बनता। जंगल में सांभर भी होते हैं, हिरण भी होते हैं, नन्हे नन्हे कमजोर जानवर भी होते हैं, मूर्ख जानवर भी होते हैं, उन सबको मिला के ही जंगल बनता है। अगर मैं मूर्ख हूँ तो मूर्ख ही सही हूँ। हमेशा ध्यान रखना, जीवन में जो भी हुआ, तीन बार नाकामयाबी मिली, हार मिली, बुरा हो रहा है निरंतर, तुम कुछ नहीं कर पा रहे, हार ही रहे हो, जो भी बुरा हुआ उससे सौ गुना ज्यादा बुरा भी हो सकता है इसी जीवन में कहीं किसी और के साथ हो भी रहा है। जो लोग ईश्वर पर से भरोसा खो देते हैं उनसे यह सवाल है क्या तुमने ईश्वर पर पहले सौ प्रतिशत भरोसा किया था? और किया था तो क्या उसके काबिल उनकी भक्ति की थी? उन पर ध्यान लगाया था? जीवन की मस्ती में चूर हो, बुराई आ गई, सीधा भगवान को कोसना, ईश्वर को कोसना, अल्लाह को कोसना, सब आपकी वजह से हुआ, आपने नहीं संभाला मेरा जीवन। तुमने क्या किया? दो लोगों की मस्ती से पैदा होने के बाद तुमने ईश्वर के लिए क्या किया? उनके लिए सकारात्मक काम करे, लोगों की मदद करी उनके नाम से। दिन में कितनी बार उनके नाम का, उनके चरित्र का, उनके ज्ञान का ध्यान किया, उनके लिए अपनी किसी कीमती चीज की कुर्बानी दी। कुछ तो किया होगा कि ईश्वर तुम्हारे प्रारब्धों को, तुम्हारे कर्मों को साइड हटाकर तुम्हारे साथ अच्छा करे, तुम्हें बचाए, तुम्हारी रक्षा करे। किया है या नहीं किया? और सिर्फ प्रश्न उठा रहे हो। अगली बात यह है कि अगर ईश्वर तुम्हारे जीवन के हर नकारात्मक पहलू को संभाल ले, कुछ बुरा होना ही ना दे, तो तुम्हारे जीवन का क्या मूल्य रह जाएगा? तुम जीवन में सीखोगे कैसे? तुम मजबूत कैसे बनोगे? तुम्हारी परीक्षा कैसे होगी? तुम्हारे जीवन की कहानी कैसे रची जाएगी? जी ये मर गए, फिर तो सबसे सुखी वो जीव है, छोटे छोटे नन्हे नन्हे बारिशों में सुबह पैदा होते हैं, जीते हैं, एक आध बच्चे पैदा करते हैं, शाम तक मर जाते हैं, कुछ बुरा नहीं होता। सबसे सुखी वही है, ईश्वर की सारी कृपा उन पर नहीं है ना ऐसा। तुम्हारा बुरा समय ही तुम्हारा ईश्वर के प्रति श्रद्धा का प्रतीक है कि तुम्हारी श्रद्धा कितनी है। जरा सा बुरा हो गया, ईश्वर को कोसने लगे, तो क्या श्रद्धा है तुम्हारी, क्या भक्ति है तुम्हारी? बंद कर दो उन पर विश्वास करना, उनको क्या फर्क पड़ेगा? जो ब्रह्मांडों के ब्रह्मांड की भी रक्षा कर रहे हैं, संभाल रहे हैं, उनको तुम्हारी सोच से, तुम्हारी गलत सोच से, उनको कोसने से क्या फर्क पड़ेगा? पर अगर तुम उनके प्रति डेडिकेटेड हो, समर्पित हो, निरंतर उनकी भक्ति में लीन हो, उनके नाम में लीन हो, उनके ज्ञान में लीन हो, उनके लिए व्रत भी कर रहे हो, कुर्बानियां भी दे रहे हो, लोगों की मदद भी कर रहे हो, आचरण सुधार रहे हो, उन पर ध्यान लगा रहे हो, तो उनको फर्क पड़ेगा। फिर ब्रह्मांडों के ब्रह्मांड से भी उनकी नजर तुम पर पड़ जाएगी। फिर शायद जीवन में कर्मवश कुछ बहुत बुरा होना लिखा होगा ना, उसको सिर्फ थोड़े से बुरे में डाल देंगे, और मूर्ख लोग उसमें भी उनको कोसेंगे, बुरा तो हुआ ही ना। दोस्तों, खुद पर भरोसा जमाने के लिए हमेशा अपने छोटे-छोटे कर्मों को, छोटे-छोटे स्टेप्स को, छोटी-छोटी सफलताओं को दिन प्रतिदिन की समझो, जानो, उनका सम्मान करो, उनको अपने आप में जीवन की जीत समझो। बड़ी हार मिली, एग्जाम में फेल हो गए, पर हर दिन तुमने मेहनत करी, पढ़ाई करी, बहुत नजदीक पहुंच गए, बीच बीच में डीमोटिवेटेड होते थे तो भी हार नहीं मानी, पढ़ाई करी, ये अपने आप में जीत है।
परिणाम जीत नहीं होते, परिणाम तो ऊपर वाला देता है, जो मर्जी दे देगा, जो नहीं देना होगा, जो मर्जी कर लो नहीं मिलेगा। तुम्हारी जीत तुम्हारे हर दिन के नन्हे नन्हे छोटे छोटे कर्मों में है, फैसलों में है, कमिटमेंट में है। हमेशा उनको अप्रिशिएट करो, खुद पे गर्व करो, खुद की तारीफ करो। यही तुम्हारे खुद पर भरोसा होने या ना होने का कारण है। हर क्षण में, हर दिन में कर्म नहीं कर पा रहे, खड़े नहीं रह पा रहे, तो खुद पर से जरूर भरोसा खो। और वो भी भरोसा क्या खोना, खुद को सही करना है। और ये कर रहे हो तो खुद पे भरोसा हमेशा कायम रखना, हर परिस्थिति में कायम रखना। लंबे समय में जीत तुम्हारी ही होगी। हमेशा जीवन को अपनाना सीखो दोस्तों। जीवन जैसा है आज इस मोड़ पर उसने वैसा ही होना था और कुछ नहीं होना था, कोई फेयर नहीं होना था, कुछ खास नहीं होना था, कुछ अच्छा नहीं होना था, कुछ बुरा नहीं होना था। जो हुआ है, जहां खड़े हो वही होना था, इसलिए वो है। जीवन ने कभी परफेक्ट होने की, पूर्ण होने की गारंटी किसी को भी नहीं दी है। ये हमने मानक बना दिए, ये है तो जीवन परफेक्ट है, ये है तो जीवन परफेक्ट है। जीवन कभी कुछ नहीं कहता। वो तो एक क्षण में अकाल ले आएगा, हजारों लोगों को उड़ा देगा यूं। एक क्षण में भूकंप आ जाएगा, हजारों लोग उड़ जाएंगे। उसने तो कोई गारंटी नहीं ली। जीवन है जैसा है, जीने के लिए बना है, कहानी बनी है, जी लो। किरदार मिला है, ऊर्जा मिली है, जी लो, जीना है। आज जो भी परिस्थिति है तुम्हें ऊर्जा के साथ, बुद्धि के साथ वहां पर पहुंचाया गया है जीने के लिए। और क्या है? कुछ भी नहीं। जो बीत गया वो सिर्फ एक कब्रिस्तान है, मिट्टी की गहराई में लाशें दफन है, खोदते रहो, जीवित कोई नहीं होगा, दुर्गंध मिलेगी। तो भूत में जो भी हुआ, तुम आज यहां पर इस मोड़ पर खड़े हो, अपने कर्म करो, सामना करो, आगे बढ़ो। Life is a journey of phases. Most people will face a phase where nothing works for them. It's a compulsory tough test to awaken you, to keep you actively in the game. जीवन एक अलग-अलग मोड़ों की, अलग-अलग पन्नों की कहानी है। ज्यादातर लोग जीवन में ऐसी परिस्थितियों का, ऐसे समय का, एक पॉइंट नहीं, ऐसा समय आएगा जब कुछ समय के लिए तुम्हारे साथ सिर्फ बुरा होगा, सिर्फ गलत होगा, कोई भी चीज नहीं बनेगी, बनते काम बिगड़ जाएंगे। समझना कि ये एक परीक्षा ली जा रही है तुम्हें जगाने के लिए, जीवन में कायम रखने के लिए, वरना हर इंसान मुर्दों की तरह जीता रहता है। जहां लाइफ सेट हो गई, कंफर्ट जोन बन गया, वो इंसान वहीं से मृत है, उसी दिन मर गया, जिंदा लाश की तरह जीता रहा, फिर एक दिन जल गया या जमीन के नीचे चला गया। तो जीवन तुम पर मेहरबान है कि जगा रहा है, जग जा मेरे बंदे, एक अच्छी कहानी जी, मजबूत कहानी जी, खुद पर गर्व करने वाली कहानी जी। तेरी काबिलियत बहुत ऊंची है, ये साधारण सा जीवन जीने के लिए तू नहीं बना है, तू तो योद्धा है, बड़े बड़े युद्ध लड़ने के लिए बना है। आ मैं तुझे सिखाता हूं, तुझे ट्रेनिंग देता हूं, तुझे मजबूती दिखाता हूं तेरी, तुझे तेरी काबिलियत दिखाता हूं, जो तू जीवन भर याद रखेगा। वो समय मैंने झेला, सामना किया, आगे बढ़ा, दम तो है मुझमें। तो ध्यान रखना, जिस समय तुम्हारे साथ कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा, पहली बात तो वो कुछ दिन में नहीं समेटा हुआ, कुछ महीने लगेंगे, कुछ साल भी लग सकते हैं। और उस समय में, उस समय का संज्ञान लेके उसको समझ के कि ये समय का पड़ाव चल रहा है, बीतने के लिए आया है, जीवन को बहुत सिंपल बना लेना है। हर विषय में घुसना नहीं है, ये सही करूं, ये सही करूं, ये सही करूं, ये सही करूं, नहीं, अपने फैसलों से जीना है। कर्म करो, जिम्मेदारी निभाओ पूरी निष्ठा से कि थक्के चूर हो जाओ। ईश्वर की भक्ति पर ध्यान लगाओ, उनके नाम से बंदों की मदद करो, लोगों की, जीवों की मदद करो, उन पर सब कुछ सौंप दो पूरी निष्ठा से। जब बहुत थक जाओ तो आराम करो। हर दिन की दिनचर्या में छोटे छोटे विषयों से खुशी हासिल करो। चार पल किसी के साथ बात कर ली, हंस ली, ठंडी हवा का झोंका आया, आनंद मिल गया। बहुत भूखे थे, भोजन मिला, आनंद आ गया। गर्मी में ठंडा पानी मिल गया, आनंद मिल गया। आज सुबह उठे हो, ऊर्जा के साथ जीवन में कायम हो, संघर्ष करने के योग्य हो, आनंद मिल गया। इंतजार करना बंद कर दो कि सब कुछ कब सही होगा, कब सही होगा, कब बेहतर होगा। अपने जीवन का कंपैरिजन करना बंद कर दो लोगों के साथ, उसको ये मिल गया इतने समय में, मुझे नहीं मिला, मैं इसके लायक था, वो लायक नहीं था। जज करना, आप जज नहीं हो, इस समय जज नहीं बनना, इस समय कंपेयर नहीं करना। लाइफ को बिल्कुल सिंपल सीधा जीना है। तूफान आया है, सिर्फ अपनी नाव को सीधे सीधे लेते जाना है, चप्पू चलाते जाना है। उतार चढ़ाव आएंगे, डर भी लगेगा, पर वो तूफान धीरे धीरे बीत जाएगा। उस तूफान को खत्म करना तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं है, उस तूफान के खत्म होने का इंतजार करना तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं है। तुम्हें सिर्फ अपनी नाव का ख्याल रखना है, चप्पू चलाते रहना, आगे बढ़ते रहना। जब ऐसा समय चल रहा हो, निरंतर कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा, भरोसा टूट रहा है जीवन पर से, खुद पर से, आपको उस समय थोड़ा मैकेनिकल जीवन जीना है। इमोशंस को साइड में रख के, भावनाओं को परे हटाकर सिर्फ क्या कर सकता हूं, क्या करना है, कर्मों के चिट्ठे पर ध्यान देना है। उस समय आपको जीवन के लिए प्लान बनाने होंगे, बड़े फैसले लेने होंगे, हर दिन के कामों की एक लिस्ट बनानी होगी, हर महीने के कामों की लिस्ट बनानी होगी। कितना ही बुरा लगे, फेस नहीं कर पा रहे, ये काम करना ही करना है। ये काम कर लिया, वो फेस कर लिया, उस दिन का सामना कर लिया, ये मेरी सफलता है। उस समय जीवन पाने खोने का नहीं होना चाहिए, फैसलों के साथ खड़े रहने का होना चाहिए। हर दिन की एक हेल्दी दिनचर्या बनाओ, तनाव कम से कम लूं, कर्म निरंतर करूं, उसमें भक्ति भी हो, आनंद भी हो, अपनों का साथ भी हो, टेंशन भी हो, कर्म भी हो, लंबे समय की बेहतरी के लिए कुछ कर्म भी हो, और फिर मूर्खों की तरह आगे बढ़ते जाओ जब तक वो तूफान थम नहीं जाता। Thank you and all the best.